Hello everyone, welcome back in our YouTube channel V two academy. दोस्तों, आप सभी के काफ़ी ज़्यादा कमेंट मेरे पास मेरे टेलीग्राम चैनल पे और साथ में यूट्यूब वीडियोस के कमेंट्स में भी आए, उन सभी सवालों का जवाब आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को देने वाला हूं। ठीक है, दो तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कि फर्स्ट सेशन का एडमिट कार्ड कब तक रिलीज होने की चांसेस है, ठीक है, क्योंकि फाइनली इसके एप्लीकेशन फॉर्म तो एंड हो चुकी है। उसके बाद दोस्तों सेकेंड बात हम लोग करने वाले हैं, सेकेंड सेशन का एप्लीकेशन फॉर्म कब से ओपन होगा। और थर्ड और सबसे इंपॉर्टेंट बात हम लोग करेंगे, कोविड नाइन्टीन की स्थिति आप लोग देख सकते हैं काफी ज्यादा बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। तो क्या कोविड की वजह से आपके फर्स्ट सेशन का एग्जामिनेशन क्या फर्दर पोस्टपोन होने की चांस है, क्या ये अफेक्ट करेगा आपके JEE Main के फर्स्ट सेशन को? इन सभी मुद्दों को लेकर बात करेंगे और इसमें हम दोनों पक्षों को लेकर बात करेंगे, ठीक है ना दोस्तों, क्योंकि अब एग्जामिनेशन बिल्कुल भी पोस्टपोन नहीं होनी चाहिए। फाइनली काफी ज्यादा डिले हो चुका है एग्जामिनेशन। बच्चों तो डिमांड कर रहे थे कि एक महीने के लिए पोस्टपोन हो, ढाई महीने के लिए पोस्टपोन कर दिया गया, और अगर अब होते हैं पोस्टपोन ना तो बच्चे काफी ज्यादा टूट जाएंगे। तो इन दोनों पक्षों को लेकर हम बातें करने वाले हैं, सो वीडियो को पूरी ध्यान से शुरू से लेकर के अंत तक आप देखिएगा, ठीक है ना दोस्तों। कुछ ऐसे हिस्से हैं जहां पे कोविड की केसेस काफी ज्यादा देखने को मिली, जैसे कि दिल्ली, उसके अलावा यूपी एंड हरियाणा में, ठीक है। यहाँ पे आप लोग साफ साफ देख सकते हैं कोविड की स्थिति अगर हम देखें तो अगर हम अप्रैल में बात करें तीन अप्रैल को, तो लगभग दो अप्रैल को एक हजार छियानवे था। उसके बाद दोस्तों अप्रैल तीन अप्रैल को नौ सौ तेरह, और साथ में दोस्तों अगर अभी रिसेंट का देखें एक मई 2022 यानी कि आज के अगर न्यू केसेस के बारे में बात करें तो तीन हजार एक सौ संतावन है, और लास्ट सेवन डेज का एवरेज देखें तो इकतीस सौ अस्सी यानी कि तीन हजार एक सौ अस्सी है, जिससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि कोविड के केसेस में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं कि JEE Main के फर्स्ट सेशन पे इसका क्या कुछ इफेक्ट पड़ने वाला है। दोस्तों आपकी एग्जामिनेशन 20 जून से स्टार्ट होने वाली है, और अगर उस समय की सिचुएशन यानी कि 20 जून के आसपास की सिचुएशन अगर कोविड की प्रतिदिन केसेस तीस हजार से लेकर के चालीस हजार के बीच में अगर रहेगी, ठीक है, क्योंकि अभी तो आपके एग्जामिनेशन में लगभग 50 दिन का समय है, तो अगर उस समय की सिचुएशन तीस हजार से चालीस हजार के प्रतिदिन केसेस के आसपास होती है तभी आपके एग्जामिनेशन को पोस्टपोन किया जा सकता है, वरना आपकी एग्जामिनेशन बिल्कुल पोस्टपोन नहीं होने वाली और बिल्कुल एग्जामिनेशन आपके बिल्कुल सही समय पे है, पोस्टपोन होनी भी नहीं चाहिए। आप लोग मुझे जरूर बताइए क्या आप मेरी इस बात से एग्री हैं? आप लोग बस इतना दुआ करिए कि कोविड की केसेस ज्यादा बढ़ोतरी ना हो, क्योंकि दोस्तों अगर कोविड की केसेस में बढ़ोतरी होती है और जिसमें आपकी एग्जामिनेशन होती है उस समय से लगभग तीस हजार से चालीस हजार के केसेस के आसपास निकलकर सामने आती है, तो एग्जामिनेशन तो एनटीए को पोस्टपोन करना पड़ेगा ही ना, क्योंकि स्टूडेंट की लाइफ से बड़ा एग्जामिनेशन तो बिल्कुल नहीं हो सकता दोस्तों, और ये चीजें गवर्नमेंट और एनटीए भी समझती है। तो आप दुआ करिए कि उस समय सिचुएशन बिल्कुल ठीक ठाक रहे और आपकी एग्जामिनेशन सही समय पे कंडक्ट हो जाए। अब हम लोग दो काफी इंपॉर्टेंट चीजों को लेकर बात करेंगे। सबसे पहले बात करने वाले हैं सेकेंड अटेम्प्ट के एप्लीकेशन फॉर्म को लेकर। दूसरा बात, आप सभी के काफी ज्यादा कमेंट आ रहे थे कि भैया एडमिट कार्ड कब तक आएगा फर्स्ट अटेम्प्ट का, क्योंकि फर्स्ट अटेम्प्ट के तो एप्लीकेशन फॉर्म एंड हो चुके हैं ना, तो अब एडमिट कार्ड कब तक आने की चांस है। इन दोनों ही मुद्दों को लेकर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं एक फ्री टेस्ट करवा रहा हूं आप सभी के लिए, ठीक है ना। इस टेस्ट का नाम है सुपर थर्टी टेस्ट, ठीक है ना।
ये चीजें काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप 50 डेज तक, अभी आपके पास एग्जामिनेशन में लगभग 50 डेज का समय है, ठीक है, और अगर आप डेली, ये बिल्कुल फ्री है, मैं आपको बता देना चाहूंगा, बिल्कुल फ्री टेस्ट है, इसके लिए आपको एक रुपया भी पे नहीं करना होता है। और अगर आप लगातार 50 डे तक दे देते हो तो मेरा यकीन मानिए आप अपने एग्जामिनेशन के मार्क्स में काफी ज्यादा इन्हेंस कर लोगे। और इसके अंदर आपको प्राइज भी मिलता है, पचास हजार रुपये तक का प्राइज रखा गया है, जिसमें कई सारे विनर्स भी मैं आपको दिखाना चाहूंगा। इसको ज्वाइन करना काफी ज्यादा आसान है, इसमें ज्वाइन करने में कुछ नहीं है, ठीक है। सिंपली आपको टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे टॉप पे मिल जाएगा। उस टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखिए। डेली मैं शाम को पांच बजे लिंक शेयर कर देता हूं, ठीक है, और शाम के छह बजे आपको टेस्ट ज्वाइन कर लेना है। साथ में इस टेस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया हूं, जाकर के आप चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखते हैं तो आपको डेली मैं अलर्ट करता हूं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि ये टेस्ट शाम को छह बजे चलता है ना। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कई सारे विनर यहाँ पे अनाउंस किए गए हैं, वंशिका बंसल, प्रतीक कुमार, इंद्रजीत कुमार, वर्तिका सिंह, साक्षी गुप्ता, इन सभी को प्राइज मिल चुका है लक्की विनर्स के रूप में। तो अगर आप भी जीतना चाहते हैं प्राइज और अपने मार्क्स को इन्हांस करना चाहते हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर के ज्वाइन करिए अभी मेरे टेलीग्राम चैनल, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे टॉप पे है। ये टेस्ट डेली फ्री में चल रहा है, ठीक है ना। और रही बात JEE Main के फर्स्ट सेशन के एडमिट कार्ड को लेकर, तो दोस्तों आप इस बात को सोचिए कि लगभग आपके एग्जामिनेशन में 50 दिनों का समय है, तो इतना पहले आपको एनटीए एडमिट कार्ड क्यों देगी? आपकी एग्जामिनेशन स्टार्ट है 20 जून से, ठीक है, तो आपकी एग्जामिनेशन के लगभग 5 से 6 दिन पहले ही आपको एडमिट कार्ड मिलेगा और वो डेट हो सकता है 14 या फिर 15 जून को, ठीक है। तो 14 या फिर 15 जून के आसपास आपके एडमिट कार्ड आपको देखने को मिलेगा, उसके पहले आपके एडमिट कार्ड आपको देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला। और दोस्तों वही बात आती है सेकेंड सेशन के रजिस्ट्रेशन को लेकर, तो मैं आपको बता दूं सेकेंड सेशन के रजिस्ट्रेशन अब किसी भी वक्त स्टार्ट हो सकता है, क्योंकि दोस्तों मई के फर्स्ट वीक स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। और ये चीजें लगभग 5 या फिर 6 मई के आसपास आपके एनटीए की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज हो सकता है, ठीक है। तो दोस्तों हम सभी का इंतजार है एनटीए की तरफ से सेकेंड अटेम्प्ट के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए नोटिफिकेशन का। जैसे ही नोटिफिकेशन आती है मैं आप सभी को अपडेट कर दूंगा। सो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, हर एक अपडेट आपको सबसे पहले V2 Academy के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।